आपको बता दे कि एके मिश्रा साब राजनेतिक विश्य शगया मरसा जुड़े हुआ है एके मिश्रा साब सबसे पहले आपके पास आना चाहूंगा क्योंकि ब्रेक का दवाव था मेरे उपर कर दो अब मैं आप से पूछरा हूं सर ये पाई-पाई का हिसाब वाकरी में पाटिय देती है क्योंकि ब्रेक से पहले तो हर पार्टी ने दावा किया तखी immer चावला जी देखे हमेशा से यह देते रहें लेकिन इन चीज़ों को जैसे यह पांच सास सालों में जो यह सारी रिपोर्ट है समाजवाधी पार्टी की सारी संपत्ति इतनी बड़ी लगबग 200 परसेंट तो मैं बोलूँगा कि इन लोगों को पता था कि हां भाई काम क्या होता है और इसी चीज़ को ले करके काम बोलता है जो मैं देशित की बात कर रहा हूं यह एक ऐसा गुप्त और पेटेंटेड मंत्र है ना जो हमारे देश में कार्पोरेट या छोटे बड़े जो उद्दमी है जो मेहनत करके कमाते हैं उनके पास नहीं है तो सारे राजनेता हों और इन सारी पार्टियों से मैं बोलना साथ परसंट की जीडीपी अचीब करने में जो है पूरी हालत खराब होती है दूसरा कंक्लूजन इसका यह है कि इतने सारे मीजर्स लिए गए नोट बंदी वगरे किये गए और उसके बाद अगर यह रिजल्ट आ रहा है कि सारी पॉलेटिकल पार्टियों में 200 परसंट का सपा हो बसपा हो कोई भी हो यह तो गोषी थैंजो इन्हों ने डेकलेर किया है ने मैं वह में मिश्रस ऑप जाना चलबता है यह की का फौर्मूला क्या होता है। की सारे रिकॉर्ड धौस्त हो जाते, पर पांडे जी कहते हैं कि देखिये हम तो बताते है जो आकने हमारे पांसे सी भी आइज तक करवा ली जिये। छश्ट कर वा ली जिये। फॉर्मूला क्या है ? मैं आपको बताता हूं regarding तरक्षी का फार्मूला क्या है यहांपे तरक्षी का एक ही फार्मूला हो यह पिटिक और पॉलिटींस दोनों चीजों को अलग करके यह जो नीती लोग जो बनाःते हैं जो पॉलिटिशीयं च्राइच पॉलिए अलगोसित होती हैं agile इंडिया सब एक drives आ यहां पे हैं कि एक आदमी केरला में विधायक बना, यू कैनलाट बिलीव मेरे पास रिपोर्ट है, फांस दस साल में चवालीस हजार परसंट उसकी संपत्ती पड़ गई, गैत्री प्रजाप्रती जी के बारे में निकला था, मतलब 2002 में उनके पास BPL का कार्ड था, 2010-2012 तक वो बिलियनायर बन गए, तो मैं तो समझता हूं कि हमने पढ़ाई लिखाई करके जो लड़के IIT वगरा कर रहे हों बहुत बड़ी वेवकूफी है, तो स्कूल आफ पॉलिटिक्स किसी भी जो है राजमीत के जो है इनको जो है वेल्थ क्रियेशन का, हम अमेरिक्या को निश्चित रूप में पीछे चोड़ देंगे, एक पॉइंट आपको और जोड़ूंगा, टोटल इंडिया में 1947 से ही है, सारा का सारा चीश सर करॉप्शन से रिलेटेड है, मैं आपको बता दूँ, इंडिया में जितने भी करॉप में पैसा खतम कर दिया, वर्ड जीडीपी का 25% है, वन फॉर्थ जो टोटल ग्लोबल जीडीपी है, अगर इतना करॉप्शन में पैसा हमने वेस्ट नहीं किया होता, तो अमेरिका जैसे चार देस हमारे जेब में घूम रहे होते, तो यह यहां पर देखे, पॉलिटिकल वि प्री में लो, बताने की जरूतने, इंकम टैक्स नहीं है, किसी को कुछ, सर यह आज किसी दिन नौ नीदी के दाता जो है, वो पॉलिटिक्स है, तो हम सब लोगों को भी पॉलिटिक्स जॉइन करना चाहिए, कोई पाल्टी रजिस्टर्शन करवा लेनी चाहिए, ठीक, एक जन्ता उजेश के साथ इतना क्रूर मजाब है, ठीक, एक मिश्वा साब, राजीव जी आप मुस्कुरा रहे ते कुछ हयाद आ गया मुझे, आपकी पार्टी में पैसे को लेकर तमान तरह के आरोप कभी कॉंग्रेस ने लगाए, हम आगमी पार्टी ने लगाए, सपह तक हर राने तिक देनने लगाए, लेकिन एक हकीकत तो है ना सर, आपके यहाँ बीजीपी में कुछ ऐसे नेताओं की तरक्की का कल्चर साफ तोर पर दिखाई दिया, यानि कि पैसा लेकर जो आया, उसकी तरक्की तेजी से हुई इक हाँ चहला जी, भारती जनता पार्टी कार करता केडर पार्टी है, आपने देखा होगा कि योगी आदित नातिक कार करता तो उनको मुख मंतरी बना जिया गया, नरेन मोदी जी मुख मंतरी ते आज प्यधान मंतरी बन गया, भारती जनता पार्टी केडर की पार्टी, और एचीज मैं जरूर बताना चाहता हूँ, आठ करोड़ो 35 हजार चाइना ने सबसे बड़ी पार्टी थी, लेकिन भारती जनता पार्टी नो उसका भी रिकार्ड तोड़ा बाड़ा करोड़ कारकरता की तदस्ता दिलायों, जिस तरह से भारती जनता पार्टी का इतना बड बड़ा रहे हैं केवल पार्टी और उनके कारकरता बढ़ रहे हैं, सर कॉर्परेट घरानों का जिकर यहां पर किया गया, उसके पीछे की एक वजा थी, अगर आप लोग इतने धूट के धुले हैं, तो आखिर कार पाई-पाई का हिसाब क्यों नहीं, बिल्कुल पाई-प जाई भी अगराब करती है, और भारती जन्ता पार्टी पार्टी पाई-पार्टी इस तर्कार में नहीं मिलता था क्या, संजेग उप्ता साब यूपय की सरकार में नहीं मिलता था कॉर्परेट घरान उसे सर यह सुविधा यह सुविधा यह सुविधा यह तो तराजु एक बराबर है सर यह तो तराजु एक बराबर है आप लोगों ने साथ साल राज किया इस देश पर आप लोगों को अमल करवाना चाहिए था सर याभी चितमरम तक पहुच जाएंगे याभी चितमरम तक पहुच जाएंगे आप बताईए और ये जो पहुच जाएंगे एक सेकिंड गुप्ता साब पांडे जी संसद नयापालिका कारेपालिका तमाम शासन से जुड़ी हुई संस्थाओं का हिसाब किताब तो रखा जाता है उस पर चर्चा की जाती है लेकिन कमाई के मसले पर जब रानेतिक पार्टियों का जिकर आता है तो आप लोग सब एक ब इवेट में इसकर्थ पाया होगा है कि हम पर्टिकुलर ना सपा की बात करें ना यहां पर कांग्रेस की बात करें आपकी बात करें एक सत्य है जिसको हमको स्विकार करना पड़ेगा कि जनमानस की इच्छा हम सही है या गलत है इन सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट यह है कि जनमानस जैसे भी मिस्रा जी ने बोला, जनमानस ये चाहता है कि रियले पाई-पाई का हिसाब, जैसे कमपनियों का होता है, वैसे पार्टियों का भी हो, और हम इसकी मांग करते हैं, अधिकल तुरुप से मांग करते हैं, कि भारती जनता पार्टी आज सत्ता में है, सबसे ब आपको मैं जब आप ही ले लिजे हाँ थिक बात है हम समर्थन दे रहे थे पर सप्ता हमारी नहीं थे अच्छा थे चोटे से उधारण रख दी अब एक समुद्र में एक समुद्र के एक नदी थे वहाँ पे समुद्र वो थे पाने जी कितनी गरना हो आपको मालूम है आपको म आप से सुरुआत कर दिया जाए क्या बुना है आप से ही एक कानून बराण आपको का अगले हपते हिसाब किताब दे कर जंता के सामने लाइए क्यों ने इसकी पहल कर दिया जाए एक सेकिन एक सेकिन पर अगर आपको लेकर बड़ी हैरानी होती है अगर आप लोगों के सबके नीचे से नाम हटा दी जाए कौन किस पाटी का है यह जंता समझ नहीं पाईगी आप लोग सब जो है एक भाशा में बात करते जब चंदे की पड़ी है पार्टी की तो बता दीजे देश को अभी जस्ट मैंने जबाब दिया सुन तो लीजिए वो मेकनिजम क्या है एक सिंपल सा है सीरियल नंबर जीरो जीरो पांच बार के बाद एक से ले करके लास्ट तक सारे सीरियल नंबर की बुकलेट है बुकलेट किस डेट को कमलें साथ एक साथ एक साथ नंबर इंट प्ली प्लीज़ जाक फॉडन गिशर गार मरीड़ा घर लेगे सारा औरियू जाईए आप उब लिगे मिल जान गाया आप सां एक घर दों- पह एक वाया प्रभिस्पलञ फ़र श्रस रूप का जिया निट वानिख पर्प्र उर्क आप पिया जा रहा है आप अपनी बात रखिए ज्यादा समय मत लिजे प्लीज प्लीज कमलें साब आप लोगों ने सुचिता की बात की राजनीती में परिवर्तन का जिक्र किया आपको लगता है कि कुछ परिवर्तन हो पाया यहां तो सब एक बराबर दिखाई देते हैं परिवर्तन इस परिवर्तन सब्ता का परिवर्तन हुआ है और जिसकी बात आपकर एक आपने एडियार की रिपोर्ट उठाई है और आपने प्रदेश में लाग रखिया अगर आप नेस्तर पर देखेंगे तो जब अमिसा के बेटे का 50,000 से 18,000 करोन हो जाता है तो वो धनिय सब्सक्राइब करें जो बढ़ी हुई है इससे यह पता चलता है कि यह लेनने का मामला सीधा आता है कि तुम मुझे दो और मैं तुम्हे दूंगा यह इन इसको पैसे देते हैं और वो उनको सहुलियत देते हैं इसलिए इनका बढ़ रहा है आप देखें सब्ता में नहीं अधिया सोत्र से मिलने वाली आई जो है वो 313 दी तर एक फिर से बोर रहा हूं 313 दी और शेत्रिय दलो की आए 652 दी पाने साथ आपके लिए है इतनी बढ़ोतरी बिल्कुल बिल्कुल चावला साथ 313 राश्के दल और 652 दी जो है वो जो है शेत्रिय दल सुन तुलिया आप चावला साथ एक सेकंड गुप्ता साथ को जबाब देने दीए एक सेकंड सुन लें एक सेकंड जिन्हों ने पूरे देश के सामने रामला मैदान के ओपा एकातुरम किया था और यह कहा था इस देश सेंव ब्रस्चार मिटाएं के और उन्होंने ताहता हम जन लोग पार लाएगे इसको कौन चेक करेगा भईसाब भी बात करें थे इसको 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 इसके लाई ताहएं तर पाटी के सब कर और उन्हों ना दिली के अंदर काविर आज सब्सकों खर है उससित जबंदे मतों हरा सब्सक्राइब आप आप जो बात करते थे-पार उचारक्पार कि उसका हुआ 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 है इस सब्सक्राइब अब भीप लुटे को जो अब भावा नहीं दो जो रहा है जानी को चाहिए गए इस अड़ी हुआ है लिए जाता था एक सेकंद गुपताजा यू पीय सरकार के वग जांच की बात होती थि एक महीने में एक और सेयोगी गड़ बंदन बन जाता था एक सेकंद एकमिश्रा साप ये बिंदस मैं डोनेट फंड क्यों नहीं बना दिया जाता बात ही ख़र कर ये एवालेट से पैसा चाहेगा, चाहेवाले को आप कहते हैं कि भाहिया जो है, आप e-wallet से पैसा दीजे, पेटियम से पैसा दीजे, लिखे वाले को कहते हैं. किसी चीज़ को फॉर्मल बनाने का है सारा काम हो रहे हैं, पॉलिटिशियन्स और moreno party कैसरे उनगों के, तो उसको फॉर्मल यह है करने की ज़िरूत है, उनको क्या ज़रूत पड़िए कि ये इस estás wieder, देखे, ये इकोनोमी cał inviting economy के एक्जम पैल हैं, मतलब दो तरीके की economy देश मे यह लोग चला रहे हैं रूल से अनॉम से आम पबिक कार्पोरेट्स और छोटे मोडे बिजनसमें के लिए दूसरे तरीके के नियम है कि आप हर दिन जो है इंकम टैक्स को बताओ कि क्या हुआ क्या नहीं दस रुपए आपकी जेम में आ गए तो आप उसका पूरा रेगुलर म आप जो मित्र लोग है यह बता रहे हैं कि जी हम एक डम नंबर वन बे हैं सारी डिटेल पढ़ी है अरे सर यह पांसो शाइसो करोड़ जो डिटेल में पढ़ी है इसके बाद कितना क्या है वह हमको क्या बता आप क्या बोल सकते हैं जिम्मेदारी से नहीं जी एक एक पैसा नहीं है 600 क्रोड जब आपका ऐसे हो रहा है तो कमस्कम आप यह देखिए 6000 क्रोड तो आपका ऐसे होगा तो कई तरीके के यह फंडिंग के इन लोगों के सोर्सेज हैं वो तो एक केवल इस चीज से यह नहीं हो सकता है कि हर आदमी ने इनके मेंबर्स ने 10-10 रुपए या 100 यह वही पार्टियां है सर जो आज टीवी चैनल पर बोल रही है कि मैं बोलता हूं कि आपकी पर्सेंटेस ब्रोथ रेट आप देखिए 200 परसंट तीन सो परसंट हो रही है आपकी यह स्किल देश को क्यूं नहीं अगर आप बोलते हैं इमांदारी का है सब्सक्त सही है तो सब्सक्राइब कर देखिए समाजवाद समझाते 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 और आप भी जो देश की सबसे अमीर पार्टी बन गए समझाईए सर तिलक जी बिलकुल बहुत मिश्रा जी ने बढ़ी इत्राटिद बात की मैं एक चीज़ जरूर कहना चाहते हूं भारती जनता पालिटी का जो भी हिसाब है और मेरे क्यां यहां से लिली हर प्रदेस में मेरे सीए बैठा है हर जेंगे मेरे पैसे फंडिंग आती है तो सारी पुगा आइने की तरह साफ है सार इस नियम की कहानी बताओ आपको अगस्त 29 सर तारीक नोट करिये अगस्त 29 जोहजार 13 कंप्रीज एक्ट 2013 ऐसा संचोधन लाया गया जहां पर कंप्रीजों को हर पास साल में अपना आडिटर बंद ना दोजी लेकिन नियम दलों पर लागू नहीं होता आपको मालुम है है भारती जन्था पार्टी अलग से पर एक सार ये नियम जलों पर लागू होता कर तो जो कि यहां सब्सक्राइब कर रहा हूं नियम दलों पर लागू मैं 202 जोड़ा परेंगे लिए क्वारती शक्राइब वां परती शीकिर्ट लिए तुम्हां गदीन फदूलों आपको को बताता हूं मैं सर कानून सुन लीजे ना 295 कानून की बात कर रहा हूं तब उस वस्ट रिपोर्ट ने सिफारिश की थी कि कि CAG के पैनल से जोग्य और अनुभवी चार्टट एकाउंटन की न्युक्ति की जाए तब उस वक्त का जिक्र कर रहा हूं मैं आप से और मुझूदा वक्त में क्या है कि खुदी ऑडिटर्स विठाइए और चैन करिये और फिर उसके बाद जो है आप कहिए कि देखिए भई आम तो स्वच्छ हैं एक मिश्टा साब यही हो रहा है सर में देखे एक्जैक्ली जो आपने बोला मैंने आपको बोला है कि दो क्लियर कट यहां पर इंवारेंटमेंट बने हुए हैं एकोनॉमी के बिजनेस करने के या फंड से रिलेटेड हमारे लिए जंता के लिए दूसरा नियम है पॉलिटिकल पार्टियों के लिए दूसरा नियम है उनके लिए सर सारे रूल से रिगलेशन ही वह अपने पढ़ानी होती है तो आदमी मर्ज आता है रिक्वेस्ट करते करते हैं स्ट्रगल करते करते हमारे MP MLS की तंखा बढ़ानी आप मैं आदी पर्टी चार सो पर्संट का ग्रोथ इन लोगों ने कर दिया इतना बड़ा तो ग्रोथ कहीं मिला ही नहीं तो इन सारी पर्डियों का देश की दनता के लिए दूसरे मैं यहीं सारी पार्टियों से पुछना चाहता हूं सर 200 परसंट ऐसा कौन सा मेकनिम है मिश्राजी आपने वो नारा नहीं सुना थाइ्ट काम बोलता है आप मैने सर्ष की से कमेंड़े नारा भी आप अरभ पर döंका और श्रीता कोई किसी से कंगरी दिखाई रही एक राहल मित्तल सब को हैं चुनावी चंदे में पारदरशिटा वाली पार्टियां सिर्फ दिखावा करती हैं, हकीकत कुछ और है, भष्टा चार मुख की बात होती है, लेकिन भष्टा चार वहीं है, मोनु लिखते हैं कि इस बस मौका चाहिए, एक जूसरे पर बयान बाजी का, लेकिन हकीकत ये है, कि सब हमाम में नंगे हैं, अब सवाल 20 पांजे जी, एक सो अठावे फीज दी, फार्मूला बताईए जल्दी से, दस सेकंड में, बहुत सिंपल सा फार्मूला है, पूरी सिद्दत से सेवा कीजिए, इमांदारी से सेवा कीजिए, यदि आपकी मेहनत में दम है, तो निश्चुत रुप से एक और ये आकरा थो, योगी जी ने का कि भाउचन समाजवादी पार्टी फिर तो आकना बहुत बढ़ जाएगा, ठीक है, ठीक है, राजी मिश्रा, उधारन सिर्फ बोलने से नहीं होता, पेश करना पड़ता है, उधारन, तिल्दा जी, बिल्कुल आज आपने डिवेट करा इसको सार्थत करने सारे पार्टी पार्टी है, तो आपको ये बता दें कि जिस तरह से ये लोग बात एक कर हैं सिर्फ हवावाई है, आपको अबर पादर्सिता दिखानी है, जनता के साम लग जाना है, नहीं अबर वेटा शारी इन पास आ गए है, तो पता नहीं कौन सा सर्फ है, आप पार्टी के अंदर आप पार्टी की सरकारा जिन्होंने इस बात से पहले शुरूख के तीन पात हमेशा ही रहेंगे, इनके लिए अपने रूल्स कोई भी पार्टी हो, हम जनता हैं, पब्लिक हैं, हमें पिसना पड़ेगा, इनकी ग्रोथ होती रहेगी, देश की ग्रोथ होया मुझे तो नहीं लगता कि ये लोग देश की ग्रोथ होता करवा पाएंगे, आप सभी महमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, समय में रुवास खतम होगे, आप सभी महमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, झाल झाल झाल